क्या बातचीत हुई मुख्यमंत्री जी को और क्या सलाह दिया है आपने?
नहीं, कोई सलाह की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत ये है कि देश तो संकट में है और यदि संकट से बचाने के लिए कोई पहल करता है तो स्वागत योग्य है।
हम्म। हम्म।
सारे अपोजिशन को एक करने का काम करिए, जो आज देश की सबसे बड़ी ज़रूरत है। पहला काम है यूनिटी, इसके बाद कौन बनेगा ये मिलके ही तय लोग करेंगे कि सारा देश की सारी अपोजिशन पार्टी एक हो तो जो उनका कारवां निकलेगा तो इस देश में जो परिस्थिति है उसमें बदलाव होगा।
हम्म। हम्म। मेरे साथ मंडल मसीहा रा-, भारतीय राजनीति के लीजेंड और इस देश में स्थापित पार्टियों को विस्थापित करके सत्ता पर कब्जा करने वाले शरद यादव हैं। एक दौर था जब माना जाता था कि इस देश में CONGRESS का राज हमेशा कायम रहेगा, Indira is India, India is Indira. उसके बाद 412 सीट जीत के राजीव गांधी आए, वो भी सत्ता से बाहर हुए और जनता दल की सरकार बनी, बीपी सिंह प्रधानमंत्री बने। फिर एक बार उसी तरफ, अ, राजनीति ने करवट ली है। कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI को विस्थापित नहीं किया जा सकता है, वो अमर हैं, अजर हैं राजनीति के लिहाज से। नीतीश कुमार ने ये जिम्मा उठाया है और वो शरद यादव से आशीर्वाद लेने आए, उनके राजनीतिक गुरु भी रहे हैं। शरद यादव कैसे देख रहे हैं इन सब चीज़ों को? राहुल गांधी की यात्रा चल रही है, नीतीश कुमार ने तमाम विपक्षी दलों से मुलाकात की है, शरद यादव जी से उन्होंने आशीर्वाद भी लिया है। क्या बातचीत हुई मुख्यमंत्री जी को और क्या सलाह दिया है आपने?
ऐसा है कि इस समय देश बहुत संकट में है
हम्म।
और देश भर में लोगों के सामने विकल्प नहीं था। एक तरह से तीन तारीख को जो जेडीयू का नेशनल एग्जीक्यूटिव हुआ, उसमें नीतीश कुमार को जो ऑथराइज किया कि आप सब लोगों को इकट्ठा करने का काम करिए,
हम्म।
सारे अपोजिशन को एक करने का काम करिए, जो आज देश की सबसे बड़ी ज़रूरत है।
हम्म।
तो ये है कि वो आए थे यहाँ तो सभी लोगों से मुलाकात की
हम्म।
और देश की हालत पर जो है वो एकजुट होकर के अपोजिशन जो है इस काम को करे।
और क्या सलाह दिया है आपने?
नहीं, कोई सलाह की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत ये है कि देश तो संकट में है और यदि संकट से बचाने के लिए कोई पहल करता है तो स्वागत योग्य है।
हम्म। हम्म।
टीवी अखबार वाला कह रहा है कि नहीं कर पाएंगे नीतीश जी, विपक्ष एकजुट नहीं होगा, सब आपस में लालची है, फूट पड़ जाएगी।
ऐसा है कि कठिन काम है
हम्म।
और इसी तरह से जब अपोजिशन एक हुआ है तो इसी तरह चर्चा चलती थी।
हम्म।
पहले भी अपोजिशन को एक किया गया है और इस समय जो है वो है तो कठिन,
हम्म। हम्म।
लेकिन देश के खातिर तो करना पड़ेगा। जो लोग आज अपोजिशन में बैठे हैं उनकी आज सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कि एकता को वो बढ़ाएं।
हम्म।
इसमें जैसे नीतीश कुमार ने पहल की है, इसी तरह की पहल करके लोग सब इकट्ठे हो तो देश तो संकट में है।
राहुल गांधी यात्रा कर रहे हैं, भारत जोड़ो यात्रा बारह राज्यों में, क्या लग रहा है उससे कुछ बदलेगा? आपका अनुभव क्या कह रहा है?
मैं उनकी जो भारत यात्रा है उसका पुरजोर स्वागत करता हूँ और जिन मुद्दों को लेकर के वो चल रहे हैं वो ज़रूरत है इस देश की।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो उनका कारवां निकलेगा तो इस देश में जो परिस्थिति है उसमें बदलाव होगा।
हम्म।
इसलिए मैं मानता हूँ कि उनका जो पदयात्रा है, भारत जोड़ो पदयात्रा जो है, वो सफल हो, ऐसी मैं कामना करता हूँ। और बड़ा मुद्दा लेके चल रहे हैं वो। देश में जो एकता टूटी हुई टूट रही है, हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान चल रहा है, ये देश के लिए अच्छा नहीं है।
हम्म। लेकिन अब लोग एकजुट भी हो रहे हैं, मंडल कमीशन के लोग, पिछड़ा, दलित, आदिवासी, अल्पसंख्यक, इतना ज़्यादा एकजुट नहीं था। अब लड़ाई भी तेज हो रही है, सोशल मीडिया है, लड़ाई तेज हो रही है, लोग आपके कामों को याद कर रहे हैं। क्या मैसेज देंगे जनता को?
ऐसा है कि अपने काम में जुटे रहो, जब तक देश मुक्त ना हो, जो परिस्थिति आज की नहीं बदले, इसे बदलना चाहिए। और इसके लिए देश पुकार रहा सबको। और आज ज़रूरत है कि सारा देश की सारी अपोजिशन पार्टी एक हो। ये अपोजिशन में जो लोग हैं उनका एक धर्म ये भी है कि आज जिस पर जिस तरह की परिस्थिति है उसमें <clears throat>
हम्म।
एकता होना ज़रूरी।
तो
कठिन है, कठिन कठिन है, लेकिन कठिन नहीं होता तो हम लोग चर्चा नहीं कर रहे होते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ कठिन है।
तो लगता है लालू जी भी अब बाहर हैं, जेल से आ गए हैं, आप भी पूरा देश चाह रहा है, सब लोग शुभकामनाएं दे रहे हैं कि आप भी स्वस्थ हो जाएं। और नीतीश कुमार जी को ये काम मिला है, उन्होंने कहा है कि जो 2014 में आए हैं वो 2024 में रहेंगे नहीं। मैं प्रधानमंत्री बनूँ ना बनूँ ये दूसरी बात है, लेकिन ये तय है कि जो 2014 में आए हैं वो 2024 में नहीं रहेंगे। तो क्या लगता है कि आपने नीतीश जी को करीब से देखा, उनमें इतनी सलाहियत है कि वो सबको मिल बैठाकर और ये काम कर पाएंगे?
नहीं, ये काबिल आदमी है, लेकिन पहली ज़रूरत है यूनिटी की।
हम्म।
पहला काम है यूनिटी, इसके बाद कौन बनेगा ये मिलके ही तय लोग करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए उनने कहा भी, बयान भी दिया है कि मैं प्राइम मिनिस्टर वाला मेरा नहीं है, मैं तो सारा अपोजिशन एक हो जाए इसके प्रयास में हूँ, तो अच्छी बात है।
हम्म। हम्म। तो ये थे शरद यादव। एक बार इन्होंने एनडीए को भी एकजुट किया था, उसका फ़ायदा भी BJP को भी बहुत मिला। उससे पहले इन्होंने 412 सीट जीत के राजीव गांधी आए थे, उनके खिलाफ भी इन्होंने विपक्ष एकजुट किया था और जनता दल की सरकार बनी थी। अब एक बार फिर से यही लोग हैं, जनता दल के लोग हैं, सोशल जस्टिस के सिपाही हैं, फूले पेरियार अंबेडकर कर्पूरी ठाकुर के मानने वाले लोग हैं, वो चले हैं। एक बार फिर से उन्होंने फैसला किया है कि जो मजबूत के नाम पर जो सरकार चल रही है देश में, जहां सोशल जस्टिस, सामाजिक आंदोलन और हिंदू मुस्लिम का गहरी खाई पैदा हुई है, उसके खिलाफ फिर से एक बार विपक्षी एकजुट किया जाए। इस बार नेतृत्व जो है वो नीतीश कुमार के हाथों में है। देखना है दो हज़ार चौदह चौबीस में क्या होता है। लेकिन शरद यादव एक लीजेंड है भारतीय राजनीति के, और जो लोग खासकर जो पिछड़े समाज के लोग हैं, अकलियत के लोग हैं, दलित समाज के लोग हैं, उनको लगता है कि मंडल कमीशन के इम्प्लीमेंटेशन में इनकी बड़ी भूमिका रही है। और भारत की राजनीति में जैसे जैसे S C, S T, O B C, minority के लोग पढ़ते लिखते जाएंगे, उनकी नस्लें कॉलेज यूनिवर्सिटी जाएगी, शरद यादव के कामों की महत्ता बढ़ती जाएगी। विकट परिस्थितियों में भी सोचिए कितनी अदम इच्छा शक्ति है इनकी कि ये चाहते हैं कि 2024 में एक बड़ा बदलाव हो और विपक्ष एकजुट हो। आप लोग पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया, और आप लंबा उम्र हो आपकी, शुक्रिया बात करने।
बहुत बहुत आपको भी धन्यवाद।
आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। Shambhu kumar singh, national Dastak, Delhi. National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।